हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को the fun they had part three बताने वाला हूँ। और इससे पहले की वीडियो में मैंने आप लोगों को पार्ट वन और पार्ट टू में बहुत सारी पार्ट्स कहानी के बतला दिए थे। तो चलिए शुरू करते हैं। But my mother says a teacher has to be adjusted. अब यहाँ पे जो है ये मार्गी कहती है कि मेरी माँ कहती है कि टीचर को एडजस्ट करना पड़ता है to fit the mind of each boy and girl it teaches. किस तरह से? तो जिस बच्चे को ये पढ़ाता है, लड़के को या लड़की को, उसके हिसाब से उसको एडजस्ट करना पड़ता है टीचर को। And that each kid has to be taught differently. और ये भी कहती है माँ उसकी कि हर एक बच्चे को जो है डिफरेंटली मतलब अलग अलग तरीके से पढ़ाया जाना चाहिए। Just the same they didn't do it that way then. If you don't like it you don't have to read the book. तो फिर टॉमी क्या कहता है कि वो लोग जो मतलब कि पुराने ज़माने में जो टीचर हुआ करते थे वो इस तरह से एडजस्ट नहीं किए जाते थे और ऐसा कुछ उस समय नहीं होता था। लेकिन यदि तुम्हें ये पसंद नहीं है तो तुम्हें पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है इस बुक को। I don't say I don't like it. फिर मार्गी क्या कहती है, मार्गी सेड क्विकली कि मैंने ऐसा नहीं कहा कि मुझे ये पसंद नहीं है। She wanted to read about those funny schools. वो पढ़ना चाहती थी उस फनी स्कूल्स के बारे में जो हुआ करते थे, मतलब उसके ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर के टाइम में। They were not even half finished even Margie's mother called. और बुक को वो आधा भी ख़त्म नहीं की थी कि बीच में ही उसकी माँ जो है उसको बुला लेती है। Margie school, Margie looked up, not yet. उसकी माँ कहती है मार्गी स्कूल का टाइम हो गया है, तो मार्गी देखती है ऊपर और कहती है अभी नहीं हुआ है, अभी not yet मामा, अभी मामा नहीं हुआ है ये टाइम, बोलती है। Now said Mrs Jones, तो उसकी माँ कहती है नहीं अभी अभी करना है school. And it's probably time for Tommy too, और ये जो समय है टॉमी के लिए भी पढ़ाई का टाइम हो गया है। Margie said to Tommy can I read the book some more with you after school. और मार्गी उसके बाद एक क्वेश्चन पूछती है टॉमी से कि क्या वो जो है उसके साथ आफ्टर स्कूल जो है उस बुक को पढ़ सकती थी। तो यहाँ क्या होता है देखिए, maybe he said nonchalantly, तो ये टॉमी भी बेपरवाह होकर के बोल देता है कि हाँ पढ़ सकती हो, हो सकता है पढ़ सकती हो। ही वॉक्ड अवे विशलिंग, और वो वहाँ से सीटी बजाते हुए चला जाता है। The dusty old book tucked beneath his arm, और वो जो बुक था जो डस्टी था, काफ़ी ओल्ड था, उसको वो अपने बाह में रख करके, टक करके उसको जा रहा होता है। Margie went into the classroom. उसके बाद मार्गी कहाँ चली जाती है? अपने क्लासरूम में। It was right next to her bedroom. और वो जो क्लासरूम था उसको, वो कहाँ था? तो उसके बेडरूम के जस्ट नेक्स्ट में, मतलब कि बगल में। And the mechanical teacher was on the on and waiting for her. यहाँ पे कहा गया है कि मैकेनिकल टीचर जो था वो ऑन था और उसके लिए वेट कर रहा था। It was always on at the same time every day. और कहा जा रहा है कि ये जो टीचर था, मैकेनिकल टीचर, ये हमेशा सेम टाइम पे ऑन हो जाता था हर दिन, एक्सेप्ट सैटरडे एंड संडे, सिर्फ सैटरडे और संडे को छोड़ करके। Because her mother said little girls learned better if they learned at regular hours. क्योंकि उसकी माँ कहती है कि छोटी बच्चियाँ जो होती है वो बहुत अच्छा सीखती है अगर वो रेगुलर आवर पर जो है वो प्रैक्टिस करते रहे, सीखते रहे तो वो अच्छा सीखती है, ऐसा उसकी माँ का मानना है। The screen was lit up and it said, screen सामने लिट अप हो गया, मतलब कि प्रकाशित हो गया, और उस पर जो है कहा गया today's arithmetic lesson is on the addition of proper fraction, कि आज का जो अरिथमेटिक लेसन है वो किस चीज़ के ऊपर है, तो प्रॉपर फ्रैक्शन के एडिशन के ऊपर बेस्ड है। Please insert yesterday's homework in the proper slot. और कहा जाता है उसको कि जो उसका कल का होमवर्क है उसको सही जगह पे रख दिया जाए ताकि उसको चेक किया जा सके। Margie did so with a sign, यहाँ साइन होगा, तो मार्गी जो है करती है, एक साइन करती है और उसके साथ वो वैसा ही करती है जैसा उसको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है। She was thinking about the old schools they had when her grand grandfather's grandfather was a little boy. और वो उस समय क्या कर रही होती है तो सोच रही होती है ओल्ड स्कूल्स के बारे में जो उसके ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर के टाइम में हुआ करता था जब वो छोटे बच्चे थे। All the kids from the whole neighbourhood came, जितने ही बच्चे होते थे पड़ोस के सभी आते थे, लाफिंग एंड शाउटिंग, हंसते हुए चिल्लाते हुए, in the school yard, school yard में, sitting together in the classroom, एक साथ क्लासरूम में बैठा करते थे, going home together at the end of the day, और एक साथ घर भी जाया करते थे छुट्टी के टाइम में जब एंड होता था डे का। They learn the same things, सभी बच्चे एक जैसा चीज़ें ही सीखा करते थे। So they could help one another, ताकि हर कोई एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। With the homework and talk about it, किस चीज़ में, तो होमवर्क में और इसके बारे में बातचीत कर पाते। And the teachers were people, और उस समय टीचर कौन हुआ करते थे, तो लोग हुआ करते थे, मैकेनिकल टीचर नहीं हुआ करते थे। The mechanical teacher was flashing on the screen. अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि प्रेजेंट सिचुएशन दिखाया जा रहा है कि उस समय क्या हो रहा है, तो जो अभी उसके पास टीचर है, रोबोट टीचर है, वो क्या कर रहा है, तो उस स्क्रीन पे वो दिखला रहा है क्या चीज़, व्हेन वी ऐड फ्रैक्शंस, जब हम फ्रैक्शंस को ऐड करते हैं किसको किसको, हाफ और वन बाय फोर को, और उसके बाद भी कुछ कुछ लिखा रहता है। मार्गी वाज थिंकिंग, उसी समय मार्गी सोच रही होती है about how the kids must have loved it in the old age, कि किस तरह से बच्चे जो है इन चीज़ों को पुराने ज़माने में पसंद किया करते होंगे पढ़ाई को। She was thinking about the fun they had, और वो सोच रही थी कि पुराने ज़माने में लोग किस तरह से फ़न किया करते होंगे स्कूल में।